Hi guys, welcome to howtoindia YouTube channel. दोस्तों, आज के इस video में हम बात करेंगे PUNJAB NATIONAL BANK के एक sweet से gesture के बारे में जो कि उसने retirees के लिए लिया है। तो जानते हैं क्या वो स्वीट सा प्यारा सा जेस्चर और बाकी बैंकों को उससे क्या सीखना चाहिए। तो चलिए video को शुरू करते हैं। दोस्तों, ये आपकी स्क्रीन में PUNJAB NATIONAL BANK का एक लेटर है जिसका कि जो सब्जेक्ट है वो है contribution of retire retired colleagues. ठीक है, तो चलिए देखते हैं ये लेटर किस बारे में है। दोस्तों, सबसे पहले लेटर में कहा क्या है, जिस कंडीशन में जो हमारे retirees हैं, जो हमारे पुराने वर्कर हैं, उन्होंने काम किया है और बैंक को, ब्रांच को इतना आगे लेके गए हैं कि अब वहाँ पे एसी हैं, अच्छा इंफ्रास्ट्रक्चर है, ठीक है, तो उनकी हमें रिस्पेक्ट करनी चाहिए। हुआ ये मैटर ये हुआ कि ऐसा देखा गया कि बहुत सारे बैंक में, बहुत सारी ब्रांचेज में जो रिटायर्ड स्टाफ हैं, retirees हैं, उनको अच्छे से ट्रीट नहीं किया जाता है, उनको काफ़ी वेट कराया जाता है, उनको उनके ही काम के लिए काफ़ी दौड़ाया जाता है, जो कि बहुत अच्छी चीज़ नहीं है। ठीक है, वो हमारे स्टाफ तो हैं ही, साथ में बैंक के कस्टमर भी हैं। आगे देखते हैं क्या है। देखिए लिखा है लेटर में, let's not forget that they are also customers. ठीक है, और जो एवरेज उनका डिपॉजिट है लगभग 50 लाख के आसपास है। आप ऐसा मानिए जो भी रिटायर्ड हुआ है उसको फंड मिला होगा, उसका अच्छा खासा फंड उस फंड उसके अपने ही बैंक में जमा होता है। लेकिन जब वो अपने फंड के लिए किसी भी, मान लीजिए उसके काम होते हैं पेंशन से रिलेटेड, फॉर्म 16 से रिलेटेड, इन्वेस्टमेंट से रिलेटेड, हॉलीडे होम से रिलेटेड, लाइफ सर्टिफिकेट updation से रिलेटेड या पर्सनल डाटा updation से रिलेटेड, जब भी इसके लिए रिटायर, जो रिटायर्ड स्टाफ हैं बैंक जाते हैं, उनको काफ़ी वेट करना पड़ता है, काफ़ी भाग दौड़ करनी पड़ती है, जो कि मैनेजमेंट को पता चला तो मैनेजमेंट को भी ये चीज़ अच्छी नहीं लगी। उसने एक लेटर बनाया ताकि PUNJAB NATIONAL BANK में जितनी ब्रांचेज हैं वो उसको फॉलो कर सकें, ठीक है, इससे कुछ सीख सकें। एक चीज़ और लिखी है इस लेटर में कि an Indian society teaches us to respect our elders. ठीक है, यानी थोड़ा सा और अच्छी चीज़ बताई गई है हमारे भारतीय समाज के बारे में कि हम लोग, हाँ, जो हमारे एल्डर्स हैं उनकी रिस्पेक्ट करना जानते हैं। ठीक है, हमारे एक्स स्टाफ हैं वो तो इम्पोर्टेंट है ही है, इसके साथ वो आप सीनियर सिटीज़न भी हैं, उनका अच्छा खासा डिपॉजिट भी है, वो हमारे अच्छे कस्टमर भी हैं। तो जो मेन बात है इस लेटर में कही गई है कि I am confident that they are treating them with due respect and courtesy. Besides winning their complete confidence will also help us in gaining experienced confidence whom we can turn for guidance for time to time. देखिए, ऐसा है कि हमारे retirees के साथ हमको जो बहुत सबसे अच्छी चीज़ मिलती है वो है उनका एक्सपीरियंस। तो हमको उनकी हेल्प करनी चाहिए और उनसे कुछ सीखना चाहिए, उनसे कुछ ऐसा बैंकिंग नॉलेज लेना चाहिए जो शायद हमने अभी नहीं ले पाए। हम चाहे जितनी बुक्स पढ़ लें, लेकिन जो एक्सपीरियंस जो एक रिटायर retirees से मिल सकता है वो हमें बुक्स पढ़ने से नहीं मिल सकता है। ठीक है, तो मुझे आशा है कि जितने भी बैंक्स हैं इस लेटर से कुछ सीखेंगे और अपने यहाँ ये इंप्लीमेंट करने की कोशिश करेंगे कि जो retirees उनकी ब्रांचेस में जाते हैं उनको ज़्यादा वेट ना कराया जाए और उनका काम जितना हो सके उतनी प्रायोरिटी के साथ किया जा सके। I hope दोस्तों ये video आपको अच्छा लगा होगा। ये छोटा सा प्यारा सा जेस्चर pnb को आपको भी अच्छा लगा होगा। अगर ये video आपको अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और video को लाइक ज़रूर करें। फिर मिलते हैं दोस्तों, जय हिंद।